शिमारू के नई वेडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि अनु करना पड़ता है लोगों को खुश रखना पड़ता है भी है इंटर्टें दें इंटर्टें इंटर्टें कल वहां पर 18 और 19 साल की लड़किया थी देखा जाए तो एक तरीके से हम वेशा व्रती को बढ़ावा दे रहे हैं इत वस्षियर प्रॉस्टिट्यूशन देखो आन्वारादा हमने ने रोका लेकिन यह माने नहीं सर हां ठीक है तुम लोग जाओ जी है सोच जो हो है कि मैं रिजाने के बच्स हो इत शले हराम को दो के बादा है मैं देख लूँगा पर तू साली कुल्टा बचलान विवेग चारो उसे मुझ पर हाथ उठाने की खलती मत करना तुमने मुझसे मेरी आवकाद पूछी थी ना आज मैं तुम्हें अपनी आवकाद बताती हूं मेरे एक फोन कॉल करने पर तुम्हारी बेल कैंसल हो सकती है बहतर होगा कि तुम यहां से चले जाओ कि पुम यहां से लिए कि मुण अओक अवकाद कि मढ़काद कि मुण बपकाद झाल झाल कि मुझे लगता है बेग और चौहान को समझाना पड़ेगा आप करें तो बीच सड़क पर उसकी दज्जियां बड़ा मज़ा आएगा आप बिल्कुल फिकर मत कीजिए हम लोग आपके साथ है यह सब करने की जुरूत नहीं और इसके बारे में नहीं साहिब जोशी से बात की तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता सेम साब पिछले कुछ महिनों में चीफ मिनिस्टर ऑफिस और आपके कई मंत्रों के नाम एक साथ कई बड़े घपलों में सामने आये हैं इसके बारे में आपको क्या कहना है जिन स्केम्स की बात ओपोजिशन वालों ने उठाई है उन लोग और जनता भी जानती है कि पिछले चार साल में मेरी पार्टी और मेरी सरकार ने किस तरह के काम किये हैं हरो जोपोजिशन वाले एसेमली में सिर्फ फाल्तु किनारे बाजी और बाहर सड़क पर पत्थर बाजी करके सरकार के काम में रुकावत डाल रहे हैं जिसका अीज़ को ऊघ्यार थन्मार जा प्वC tips परन gewoon किकी यह कुम पमें वाले बाहर नुश क्या में पर प्त। जौन साब वो कोठारी बिल्डर ने एक बाद फिर पैसा देने समना कर दिया जानता हूं आज पहली बार नहीं हुआ है इसलिए डेड़ सालों में चौती बार हुआ है सारा पैसा बेग के लोगों को जा रहा है और तू यह ठाकूर तेरे को कितनी बार समझा है कि बाबा को ट अब मेरे को बोलना पड़ेंगा तेरे को क्या करना है है साला क्यों रहे तेरे पंटर लोग क्या हिजडों की तरह इदर उदर गूम रहे है और लगा सालों को कि अधाली मैं भाई लोग को खटा कर को ठारी बीडर को टपकाने का है कि अधाली में उदान है अ कर फ्या क्या है नग्या याद, इन है अ वह बहुत प्यू क्या रखना है अगरणीह क्या है और क्या उचप आजसी क्या पैर मेरे क्या है झाल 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 सब्सक्राइब करने लगे हैं अगर आपका इशारा कोठारी सेट के मर्डर की तरफ है वेक साब तो जिसने भी यह किया है उसने पिछले साल जो सेठी का एक्सिदेंट करवाया गया था उसका अच्छा जवाब दिया है मेरे पास जादा वक्ली है और चोहान साहब आप इसे पंचायत कहें अकच्छ भी देखी बेक साहब देख साहब आज हमें कठा हुए हैं तो इस बात का फैसला कर लिया जाए कि नौर्ट मुंबई का पार्टी प्रेजिडेंट कौन होगा और बहरामबाग नहरु नगर और आजाद नगर से आने वाले एलेक्शन में किसको टिकट दिया जाएगा देखी बेक साहब हम सब लोग यहां पर एक साथ इकठा हुए हैं तो आपसे बातचीत करके तैय कर ल मुझे नहीं पता था अन्ना साब कि हमारी पार्टी के इतने बुरे दिन आ गये हैं कि अब गुंडे मवालियों को टिकट दिये जाएंगे चोहान अपनी हद में रहो और यह मत भूलो कि अगर मैंने एक इफ्तार पार्टी रख दीना तो सारी पार्टी हिल जाएगी एक अब अब आप सब लोग एक ही पार्टी के लोग है कि मेरी आप सब लोगों से बिंती है कि अपने आप सी मत भेद लड़ाईयां भूल जाएं इलेक्शन जाने वाले हैं मेरी कल रात ही दिली में हाई कमांड से बात हुई है यह सब फैसले दो चाह दिन के अंदर अंदर हमारे सांसद यशंद वर्दे खुद यहां पर आकर ले लेंगे पार्टी हाई कमांड का फैसला यह श्वंद को यहां भेजना हमारे मूँ पर तमाचे की तरह है अब वो क्या फैसला करेगा आकर है तो चोहान का कुट्टा ही ना फिक्र मत करो बल्राम अब मैं बहुत जल्ब ऐसी चाल चलूंगा कि सत्ता हमारे हाथ में होगी अश्यकाल कि सत्ता हमारे हाथ में हो चैसे की अज़ में होगी ळगके में हो अज़ का अज़ को बल्राम झाल झाल करें करें लिए हुआ यजँ अई वेव को अब तक घर पर हो तान ने देखा लिए किया ताइम और अब नो बज़ गए नो बज़ गए ओ शिट फिर लेट होई हां और तेरी वो ट्रांस कॉप की प्रोजेक अब तक तैयार नहीं हुए है अच्छा ठीक है सर्मत खा मैं जा रही हूँ भाई दोड़ रही है तो अरे बत्रा ने कुछ पेपर मांगें यार नहीं मिल रहे हैं रिलाक्स यार इतना टेंशन क्यों लेती है वह जाएगा तो वह तेरी भी लेने वाले हैं पूछ रहे थे तेरे बारे में फूछ रहे हैं फूछ वह पार गई चुप वह सारी रिपोर्ट्स मे अरे बहुत बढ़िया सूट पहना है आज इस माइं ब्लॉइंग रियली सर विकेंट पर आप कहले गए थे ना कैसा था ट्रिप अरे बहुत बढ़िया गोल पर रोयल पाम तो चलेगा प्लीज यह शूट बढ़िया है ना फैंटास्टिक सब्सक्राइब तो प्रिपोर्ट्स में शाम तक मिल जानी चाहिए यह सब एक भी गलती होनी नहीं चाहिए उसमें नू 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 टेकिव रोल ताइम तो स्वीट पांड प्लेश पांड प्लिए कि होगेगे यह चोड़ना यार लंज के बाद सोचते हैं अट लिए सब्सक्राइब जोड़ने लेक्शन में लगता है यह तो मैं थे इस गर नू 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 पर बच्छोए ने को नीन को यह अराम कर दिया है वाट दिया है क्या वाट यह य कि नेना दम इस ने लिख में बात करना बन करो अजाना कि दूनिया अलग है हमारी दुनिया हना शना समय तैसाimmer वोट करने के लिए एलिजिबल कब होते हैं 18 साल के बाद आठारा के बीच में रहे आठ साल ये पिछले आठ साल में इलेक्शंग कितनी बहुंए इलेक्शन का क्या है यार हर साल तो होते हैं होली दिवाली की तरफ एनीवेइड माइपॉइंट इस पॉलिटिक्स की गंदगी से दूर रहना चाहते हैं इस प्रशान कुलकर्णी के सरकार ज्यादा रिंटिकने वाली नहीं है अज मुझे इस बात का गरभश के हमारी पार्टी के एक-एक कार्यकरता ने इस निकम में सरकार का परदा पाश कर डाला है हमने यह साबित किया है कि जनता की सेवा की आड में कुलकर्णी और इसके मंत्रियों ने सिर्फ अपनी तिजोरियां भरी है वे विवेक चहान यह कहता हूं कि अगर उनमें जरा सी भी शर्म बाकी है तो आपना इस्तफादे दे क्योंकि सरकार में रहने का हक वो खोचुके ह तो मैंने साथ बोलें कि एक चीम कुलकर्णी इस्तफाद हो परशान कुलकर्णी मुदाबाद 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 है यश्वन दली से आचुक है लगता है आज तेरे बारे में फैसला हो जाएगा हुए हुए कहिए यश्वन्त जी क्या खबर लाएं दिल्ली से हमारे लिए तुम्हें बताऊंगा बेग साथ लेकिन पहले में ये बताना चाहता हूं कि यहां के अखबारों और टीवी पर आप दोनों के मद्वेदों की जो खबर बार बार आती रहती है उसे पार्टी हाई कमांड बहु है और हमारी पार्टी की इमेज के लिए यह सारी बातें ठीक नहीं है पार्टी की एक्ता बनाया रखने का दारों मदार आपके उपर है अड़नासा पार्टी हाई कमांड ने फैसला किया है कि नेरुनगर और बहरांबा की टिक्टें मिलिन पाटिल और पातिमा शेक को दी जाएंगे नौर्थ मुंबे के डिस्टिक्ट चीफ होंगे बल्राम यादफ और आजाद नगर से इलेक्शन लड़ेंगे बिवेक चौका पार्टी की एक टाके लिए तो हम कुछ भी कर सकते हैं राइकमांड का फैसला मानना कौन सी बड़ी बात है लेकिन एक बात ध्यान में रखी जाए बार बार फैसले हम पर थोपे ना जाएं लियाकत अलीबेग हर बार कंप्रुमाइज नहीं करेगा पार्टी हाई कमांड की यह गुजारिश है कि प्रेस और कार्यकरताओं के सामने आप दोनों मिलकर आनॉंस्मेंट करें कि आप में कोई आपसी मद्भेद नहीं है ताकि किसी को कुछ कहने का मौका ना मिले जहां तक हमारे मतभेदों का सवाल है तो यह कोरी अफवा है रूमार है ना जी बिल्कुल रूलिंग पार्टी की चाल है और मीडिया के ठाले हुए फाल्तू के चर्चे हैं क्यों चोहां साहब जियां बेग साहब और एक बात मैं आप लोगों को साफ साफ शब्दों में ब जैसा कि आपने देखा एक तरफ तो रूलिंग पार्टी पर इल्जामात है तो दूसरी तरफ मतभेदों की अफवा सत्ता का बाजार बिलकुल गरम है मैं विनाश पकाश न्यूज इंडिया से लो स्वीडिश खाओ खाना कैसा लगा यश्वन लाज जवाब माजी बड़े दिनों के बाद घर का खाना खा रहा हूं अरे बाबा मैंने सुना आज विवेक ने मोर्चे में बहुत अच्छा बाषन दिया यह तो शुरुआ था दावा मुझे पूरा यकीन है इस बार हमार पार्टी के सरकार जरूर बनेगी वह सब ठीक है बेटा लेकिन एक बात का जरूर ध्यान रखना तो मैं अपने एरिया के अलावा दूतरी जगों पर भी कॉंसेंट्रेट करना है इस बेग का कोई भरोसा नहीं है एन वक्त पर धोखा देने वालों से है यह बाबा विलकुल अब पॉलिटिक्स की बाते बहुत हो चुकिया तुमारा नॉमिनेशन भी हो चुका है वक्ता आगया तुम शादी के बारे में सोचो क्या मा आप भी शादी के पीछे पड़ी है अब दो तीन साल तो मुझे करेयर पर कॉंसेटरेट करना और यह सब बाते सोचने के मेरे पा इस घर के बाहर तुम जो मर्जी करो लेकिन एक बात का ध्यान रखना इस घर में जो लड़की आएगी वो मेरे हिसाब से आएगी अरे माजी आप क्यों चिंता कर रही है विवेक बहु आपकी मर्जी से ही लाएगा चली मैं चलता हूँ आपना ख्याल अश्वन्त जी आएदा आएदा एक बात का ख्याल रखना अब तुम्हेले बनने जा रहे हैं चाहे कुछ भी करो लेकिन इमेज का ख्याल रखना जी आड़ा और वे वीगे, लिए आतरी अजिगों कि खिवायर है नुटार्ट कर खायार। यहानला है आतीति एला गट्टा और पार्ट ना ठाय दो सुल्टार था एज्ट का बूला रप वख्वाइश कर श्यूँडन आर यह था कर दो देली देली तो यह है वोगी शीला अजी कारपार्टी और शुमा अजी किडीपारी ने जब दो दो आप लिकने आप लिकने यह ने बात है तुम्हें दिली चोड़के दो साल हो गई है बड़ इसेल मिस्यू वेरी मुझे तो बिठा काम कैसे चल रहा है इसकोइड ओड मॉम देखिया शायद शायद मेने मुझे प्रमोशन भी मिल जाए ओ देखिया जोह वोग गई चीप चल रहा है आप प्रफाइल जॉब है ना बस एक दिन के लिए बंबे आई हू और अब यह हो सकता है कि अगले हफते में लंडन च कि मिस्टर सबोच साइकर अब रिवोस के बाद इस इंसान के पास इतनी प्रूसत ही कहा जो मिलें है हाँ जब तुम दिली में थी तो कभी कबार मिलेते थे लेकिन अब अब अनुशा में बात से बहुत खुष हुआ हूं वो रिलाक्स मॉम, अगर आपने मुझे रिस्पॉंसिबिलिटी देई रखी है, then just have the patience. मुझे जैसे ही कोई मिलेगा ना, सबसे पहले मैं आपको ही बताऊंगी. Promise? Of course, that's a promise. That's a good girl. कि म स्थी लगाएं, तो बन दो ना लाएं, मस्थी में हम जो गाएं, तुम भी काओ. चुमे हजबल जो ऐसे मन मेरा, तुम भी काओ. अम नाचे तुम मजाएं, तुम भी काओ. है जय जो बढ़ ठाए कर गोगाओ हम जो गाए तुम भी गाओ जो हो जुमे हर पल जो ऐसे मन मेरा हो गाउ परम समय कर जा रभाओ परम समय ग्राइब लुंहल 심ारumbles ओरम समय मेर्संहे ऑन हमा ब हमीडिक लाएब कींवा काम засलते हुट अब होता है इसको होने जो खोने होश तो खोने जो बद तुम ना खोना ऐसी खड़िया जाकि हुई है सारी खुशिया सारे गभॉस को मैं जो खाया तुम भी और्म स्किर खुशिया मैं ऑद हर उटाई मैं यहाए प्लीज़ जो और भी आरो बकारडी ही ही विविक चोहार तुम्हें जहां पहले कभी देखा नहीं? रहले? वेन आव बढ़ देखा? पहले कभी देखा नहीं वेन आव देखा नहीं लगता है आजकल के लड़कों के पास लड़कों से जान पैचान करने के लिए और कोई लाइने नहीं पची अब जोनिंगास मैं अपने दोस्तों के साथ आई हूँ थाइक्स स्क्यूज मी जोनिंगास लाओ प्रेंग, बीबेग, आई शेर्ट, शेर्ट मत्ती मन जो पागया तो मन्चू ना दाज़े मत्ती में हम जो गाहे तुम भी कहओ में तुब आसे चान पार ़ तुब आसे बने क्रूंस बिवेक चाहन खुड़िया जा था। यह जरी में आजुटे अफेखया ब्रुलिंग पार्टी वाले कैता है चाफी बादनाम हूँ आए दिन लोगों को डराता धमकाता रहता हूं ओ ओके, विवेक, तुम्हें मेरा नंबर कहा से मिला अब तुम यह भी पूछोगी के मैनत में फोन क्यों किया क्यों किया यही जानने के लिए कि अगर तुम्हें लंज पे इन्वाइट करना हो तो कौन सी लाइन इस्तेमाल की जाया है कि अब तुम्हें सिंपल एंड स्ट्रीट नॉट पुलिटिक्स नौ राजनीती कल दुपहर रेक बचे लिगेशे अफ चायना ओके भाई भाई तुम्हारे बारे में जित्मा सोना था तुम उससे बिलकुल अलग तुम्हारे जैसे आदने पॉलिटिक्स में क्या कर रहा है क्यों नहीं ऐसे ही पूछ रही थी टुम्हारे रहा है जैसे बनन फोड़ीन कर रहा है जाएंड विकेंस पर तोस्तूं के साथ प्में जानी क्या लएवा तुम्हा अप और करती क्या है एक पब्लिक रिलेशन्स फर्म में गलाइंग सब्सक्राइब कब बड़ी पॉलिटीकल पार्टी के प्र याने पॉलिटिशन्स को पबलेशन्स किया रॉत है अपनी हरकतों और कैसे अंदोलन तो कॉल्ड आंदोलन की वज़े से अक्सर मीडिया में उनके चर्चे होते ही रहते हैं मुफ्त में पबलिस सिटी मिलती ही रहती है अखेला लड़का हूं इसलिए माने बहुत लाड़ प्यार से बढागी एक तरह से उसने मुझे भी गाला बाबा शुरू से बहुत सकते यह नो डिसिप्लेन डिसिप्लेन लेकिन मैं जानता हूं दिल ही दिल में वो मुझसे बहुत प्यार काते है कि अग्यार कि यह थे थे लिए मेरे वाड़क शुदा परेंट यह मेरी लाइफ तो बस मेरे फ्रेंज और मेरा काम हम तो नो बहुती अलग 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 दुनिया के हैं विवेक तुम गलत कहते हो अनू अक्सर हमेरे आसपास के लोग हमें जता डालते हैं कि हम औरों से अलग हैं इंसान तो अतने अतीत का मारा होता है आपके पती किया करते हैं आपके पती क्या करते हैं आपके बाते तो थे कि मैं 10 साल की थी जब मामी और पापकर तलाग हो गया तो फिर तो फिर कन्यादान कौन करेगा मेरी मा करेगी जब मेरी में अधिव को टीव पूल कार्णा वादी को में आपस हुचा करें अपने काम है कि अधिया है अए लडेश भाई ग्यादी का क्या अरेंजमेंट में इसलिए ना आज अगया मज़ आगया ला आप्रेल्डिशन को खुछ करने का यह अपना काम है इसके अंदर दोचा टेंडर पास हो जाने सुना है फिल्म भी फिलैंस कर रहे हो सोच रहा हूं क्या है अपना एटेच्मेंट है लटे सब्सक्राइब बात करता हुए तो हो गई आपको मालू मैं इस सरकार में उसके बाद उनके दुगने मरवाएंगे उसी दिन मैं गंगाजी में जाका डूक की लगाओंगा अन्ना साब यह तो आपको देखना पड़ेगा मैं तो बेटे की शादी के चक्कर में पिछले दस दिनों से पार्टी ऑफिस ही नहीं गया अब कल से सिर्फ इलेक्शन का काम देखना सुना है कि वो बेग साबी आने वाले हैं आएंगे क्यों नहीं यहीं तो कुछ मौकिय होते हैं जब हम पॉल्टीचन लोग आपस मिलते हैं वरना तो आप जानते हैं लीजी बेग आ गया अनुराधा भी मुड़े गषूरत है मुड़े जोड़ी आपके लिए मुबारक हो चेलाग गुरू से आगे निकल गया यश्वन्त तुम भी शादी कर लो अब तो शादी करनी पड़ेगी हानिमून के लिए कप जा रहे हो कल सुभ की पहली फ्लाइट से नो टाइम वेस्टेज बस एक हफ्ते की अच्छे कासी चुट्टी हो जाएग Shall we have a toast for this lovely couple? Yes Vishu, say. याद हो कि आद में जारा तकलीफ तो नहीं दे रहा है? और हाँ वो सावन से बात वी? एक पनेट हाँ विशू, हाँ वो सावन से बात वी? मुंबई पहुंचना है उससे मीटिंग फिक्स कर जाना हाँ बढ़वे को वोना कम से कम पांच पेकी तरही है आप विश्वन पार्टी हाई कमान की महरबानी हम पर कभी नहीं हो सकता कभी नहीं हो सकते हैं हर फैसला चौहान के हाख में जाता है है चलो जो हुआ सो हुआ है ऐसा नहीं है पेक साहब है सब को साथ लेकर ही पार्टी को आगे बढ़ाना है आप तो समझ सकते हैं आप समझ सकता हूं एक बात कहूं यश्वन मंबई के मामुली मिल मजदूर से लेकर संसत्त का सफर्व तुमने त्याकिया है ना आपकावले तारीफ कावले तारीफ आज तुम्हारे तालोकाथ सबसे हैं चाहे वो मंबई को हो चाहे वो बिल्डर्स हो कम्माल है देखो यश्वन मेरे पास हर तरह का वोट बेंग है तो हो इस तेश में साड़े 500 MP होते हैं आदों के नाम तो पब्लिक को याद भी नहीं रहते हैं मेरी मानू मुझे से हाथ मिलाओ हम दोनों मिलकर इस स्टेट में कुछ नया करते हैं कुछ बढ़ा करते हैं देख साथ शर्बत बहुत बढ़िया था अच्छा बेक साथ चलता हूं जो बात मैंने कही है उसके बारे में सोच ना यश्वन वक्त आने पर जरूर सोचूंगा बेक साथ काफी सक्चना है बेक सहाव इतनी असानी से तूटने वाला नहीं है यादा तुम बेवकूफ हो वाकई सुना नहीं क्या कहकर गया है वक्त आने पर जरूर सोचेगा जब दोटो आने वोड़ो थे जब बेक से असेयुक की साइब आने पूछत्व कि नमस्ते बाबा कैसा है विश्व कैसा है रहा है और सुना रशीद भाई ने दो पेटी भेजा है और बदले में उसे पठान वड़ेगा चार गला चाहिए काम हो जाएगा सावन का क्या हुआ कह रहाता कुछी दिनों में कर देगा यह रहा है ठीक था कि यह रहा है थीक था कि यह बाई शुरेखा याद कर रहे थे आउसे बोलता ना बाद में से मिल दूंगा चल अब इकल्टी मार वाज़ नमस्ते बाबाबा चलता हुआ है नशीद भाई वाला काम हो गया जी बाबा गुड अरे हाँ याद आया वो पिल्ल अपना जो नासिक वाला होटल है उसका बिजनेस बहुत गिर गया है पिछले महीने से और क्यूपेंसी रेट को ज्यादा ही कम हो गया है समझ मैं नहीं आता क्या किया जाए बाबा जब मैं अपनी कंपनी में काम करती थी तो गुआ का बहुत बड़ा होटेल हमारा में मुनाफ़ा होने लगा वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट मेरे फ्रेंड के पास है अगर आप कहें तो मैं मंगा लेती हूं खाना खाओ कर दो कर दो कर दो कर मैं तुम्हें बेडरूम में डून रहा हूं तुम यहां खड़ी हो आओ कि क्या हुआ कि विवेक कि यह मैं तुम्हारे फैमिली बिसनिस का भी हिस्सा नहीं बन सकती हुआ कि बाबा की बात का बुरा मन गई बात ऐसी नहीं अनू तो फिर कैसी बात है कि तुमने पहले कहा कि मा और बाबा को मेरा नौकरी करना पसंद नहीं तो मैंने छोड़ दी अब अनू कम आनू कम आनू जिस्ट्राइट अंडिस्टेंड यह देखो बाबा को पॉलिटिक्स और बिजनस में और तुंका बुलना बिलकुल पसंद है तुम मुझे शादी के पहले एक रूल बुक्ते देते कि शादी के बाद अनू तुम्हें यह करना है और यह नहीं करना है अब मैं घर बैठे बैठे क्या करूं मुझे समझ में नहीं आ रहा गो आउट सी फिर्म्स बीट फ्रेंज गर के का में इंट्रेस्ट ले लो क्यों कम आउन चरप आम वीटिंग फोई इन दे बेडरूम कि बनवारी काका क्या बन रहा है आज पालत पनीर बना रहा है आज मैं आपको एक दिश्ट पना कर खिलाती हूं मेरे ख्याल से हमारे घर में काफी नौकर चाकर है जोहान खांदान की बहों की जगह किचन में नहीं है माजी में जब ड्रोइंग रूम में मैं सामान इधर से उधर रख रही थी तब आप इने मुझसे कहा था कि यह घर 40 साल से ऐसा है और ऐसा ही रहेगा और अब मुझे तो लगता है कि चाहान खांदान की औरतों की जगा ना तो ड्रॉइंग रूम में है और ना ही किचिन में है तो सिर्फ अपने पतियों के पिस्टर में एक दम महीन पीशना जैसे उसने पीशी है वो उठा वो भी उठा अनुराधा कहां जा रहे हैं अब तो जानती है मैरे फ्रैंग का फोन आए था तो विश्चां को लोड़ते वक् Corie Demogra선 को पता है ऐसमें फोन किया था वहां तो रहता है उसका फॉन आए तो कह दिजिएगा निनू के घर वहू ता अ कि यह राइपनी लूग जो चीजें दूर से चमकते हैं पास आने पर उनकी चमक भीकी पड़ जाते हैं पहले आप अपनी किसमत में भरोसा करके किसी एक इंसान से शादी करो फिर उसकी घर के काईदे कानून के हिसाब से एक नहीं जिंदगी जीओ और अगर वो भी काफी नहों तो अपने पती की सारी बुराईयों को नजर अंदाज करो और एक दिन पता चलता है कि आप अपनी पहचान खोचुके यह लौस्टा इंटिटी अनू मैंने तुम्हें जितना भी जाना है ना तुम्हें जिंदगी में हर मुश्किल का सामना डटके किया है और मुझे पूरा विश्वास है कि आगे भी यही करते रहोगी इत्म इनान रखो ना बेब्स जैस्टाव पेशन्स ना पेशन्स अनुराधा टाइम दीखात ने ची हाँ ताड़े ग्यारा बज रहें यह कोई वक्त है किसी शरीव घर की बहुके घर लोटने का विवेक आ गया है वो लड़का है अब ठीक कहते हैं शादी के बाद भी उसका लड़कपन नहीं गया खूप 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 कि अच्छु इन दोनों को घर तक दियान से चुड़के आना क्या है वह सावन को पब में मिलकर मुझे फोन करना है एक हुम है एजल अरे प्रेट मैं क्या हुआ अब दोना अबे तक सुयने अरे जिस घर की बहु रात साड़े ग्यारा बजे लोटेगी महमाब आपको नींड आई की क्या तुम्हारे लाग समझाने पर भी उसके तौर तरीके बदले नहीं है पोशाक देखो जो पहनती आजकल अरे मैं कहते हूं सक्ती से काम लो परना पानी सरक्या अनुए टीवी बन कर दो क्यों तुमसे बात है करनी है बोलो कितनी बार तुम्हें वही बाते समझानी पड़ेगी कौंसी बाते कौंसी बाते इस घर के कुछ तौर तरीके हैं कितनी बार हम लोगों ने तुम्हें समझाए लेकिन तुम पर कोई आसर ही नहीं पड़ता है कि तुम चाहती क्या हो कुछ नहीं कुछ नहीं तो अपने आपको बदर ती क्यों नहीं वाइड़ोंटी चेंज सेल्फ डवट इसलिए कि मुझे तुम्हारे और तुम्हारे माबाप के डबल स्टैंडर्ट से सकत नफरत है शादी के बाद तुम किसी भी तरह की जिंदगी जीओ उससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन मैं कुछ भी करूं तो चौहान खांदान की इज़त करती है अगर इज़ती बनानी थी ना विवेट तो ऐसी लड़की को घर ले आते जिसका पती रोज शराब पीकर बाहर किसी और के साथ सोकर घर आए और वो उसे यह पूछने के बाजाए कि वो कहां था उसके पैर सब आती है तुम्हारी मा की तरह कि तुमने मुझे थपड मारा विवेक तुमने मुझे पर हाथ उठाया विवेक अगर तुमने अपने तरीके नहीं पतले तो मैं तुम्हें और मारूंगा समझे पिच्छ मैं उन लड़कियों में सब नहीं हूँ देख जो पती का थपड़ खाकर किचिन में जाको रोकिया क्या तक्राइब क्या तक्राइब अब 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 का सवन को रोकिया नाम में वहीं पहुंचा आप अब अब कि अब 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 क्या हुआ क्या हुआ कुछ नहीं अब चिंदा मत करो मैं सब समालोंगा अब कहा जाना है सावन को मिलना है पार्टी फंड के लिए इस वाक्त अरे सुन कि हमारी पार्टी फंड के लिए मुझे पैसा चाहिए एक हफ़ते का टाइम देता हूं तो समझा और वैसे भी तुम लोगों को हमारे ज़रत पढ़ती ही रहती है है अब विख सावन ने अगर पैसा नहीं दिया तो उसके सारे के सारे टेंडर क्यांसल कर रहा है क्या रे जानता नहीं तू इसको कौन है यह है पॉलिटी सेन का लड़का है विवेक चोवान नाम है इसका कहता क्या है बाहर बंद हो गया चलाड़ी यहां से लेकिन सर सर ओ थाए आए कि मैं गुका यहां से नौ अड़का फिर नौ तो इन में पींट यहां से खेंडर को ए भू सारे जानती हो ड्रफिक यहां सब्सका मर्न अबर्छतर कैंडरा तरुमी में अग्रम हैं काल आप और बंद है तुम आख्री ओडर ले चुके है, तुम सली दूर्टी की औरते हैं अपने अपको समझ्ट क्या हूँ, हर जगा तुमारी मनमाने चलेगी excuse me sir and behave yourself, आप हसे ज्यादा बोल रहा हूँ I want my drink right now I'm sorry sir, आपको drink नहीं मिलेगा I said we are closed you bitch अरे ये क्या कर दिया तुन्हें अ पताने यार कहा का गुसा मेरे कहा निकाल दिया तो जब दॉन से जबुए जब भागंव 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 तिकडबाग 13 नमर में लड़के बढ़के होंगे ना पकड़के आंडर डाना सिदा तुम्हारा दिमाग तो ठीक राने तुम्हें पता है तुमने किसके बेटे को अंदर कर रखा है चौहान साहब मैं क्या कर सकता था वो पवार ने अरेस्ट किया है अब पंच नामे में 25 विटनेस के सिगनेचर्स हैं एक लड़की का खून हुआ है और यह उपर से इस साला पवार बिकाओ नहीं है अब फिलाल तो कुछ नहीं हो सकता अब यह कोट का मांगा है पंडित यह वकील को फोन लगा बोले जमाने की तैयारी करें अभी करता हूं लेकिन सब मैं मैं आपको बताता हूं कि यह तुम्हें बताओ विटनेस पर किसकिस ने दसकत की हैं कि अवार क्या अकेला अपसर है अब तुम क्या कर रहें आप चिंदा मत आज़ा ठीक है विवेक कहा है कि अवार कि अभार कि अब तुम करने की क्या दर्रद्धि यह सब करने की तुम क्या जरुवत्ति पता नहीं है तुझे इलक्षन सर्प है और तुम कि अब गलती हो गए ना बाबा कि वह शुक्ला से कहकर मेरी बेल करवा और जो विटनेस असे और वह इंस्पेक्टर है ना उसको खरीद लो बाहर निकलने के बाद सब सम्हाल लूँगा मैं जब बाहर निकल के सब ठीक कर दूगा तू समझाएगा मुझे की मुझे क्या करना है और तू कितनी बार समझाया तुझे की इस्तामान लेकर मत चला कर रास्ते में बेजा नहीं है तेरे पास इस्तेमाल किया कर थोड़ा तू ठीक तो है ना थीक हुमा तू चिंता मत कर कुछी अधिक दिनों की बात है इसके चेरी करन की उत्रा हुआ है क्या हुआ इसको क्या किया है तेरे मरत ने अरे पहली बार आइसा ही होता है धीरे धीरे आधत पड़ जाएगी मेरा मरत आते जाते रहता है कर देख जेल में महंद्र चोहन का पिल्ला अब देखते हैं क्या करता है वो मलाम अधाद नगर दुलहन की तरह सजा है दूला बने के लिए तैयार हो जाओ हाँ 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 जाना जी साब एक कटिंग बोल दीके साब क्या रहे पवार आज तो बड़ा खुश होगा तू मालूं बड़ा कि विवेक चोहन की बेल एक बार प्रसे मना हो गई हाँ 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 है हाँ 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 जोहां साहब के वकील ने तुझे जो आफर दिया अरे माल ले शुक्ही रहेगा तु अरे चार ट्रांसफर तो तेरे पहले ही हो चुके हैं कि सोच अरे जरा सोच बड़ी मुश्किल से पोस्टिंग मिलती है अरे कई पॉलिटीशन और बेग जैसे आद्वियों के लिए काम किया है मैंने एक बात बटा राने पहले तेरी पोस्टिंग रैंट रोड पर पीला हाउस में थी ना क्यों नहीं मैंने सुनाया वहां बहुत माल बनाया तुने बहुत पैसा बनाया तुने रंडियों के ब्लाउज में से पैसा निकालकर हप्ता इकथा करता था तुन सुनना कभी शिंदे कभी पाठी कभी बेग अभी वह जवान इन नेताओं के तलवे चकने से तो अच्छा है वहां पीला उसमें जाके भड़वा गिरी शुरू कर दे बहुत माल कमाएगा यह वर्दी है तेरी रखेल का पल्लू नहीं समझा यह देख क्या दिखा है पड़ ना जानता है सद्रक्षन आया खला निकर आनाया पड़ मतलब मतलब जब तक मैं विवेक को सजा नहीं दिलवाता तब तक प्वाइल बन नहीं करूंगा समझा कि बड़े आपसूस की बात है चौहां साब आज फिर विवेक की बेल नहीं हो पाई चौदा दिन के लिए उसे जुडिशियल कस्टोडे में भेजा क्या है साफ साब बताओ हिरवानी चौदा दिनों बाद बेल के क्या चांसेज हैं ची बहुत मुश्किल है अगर उस दिन कि बेल रिजिक्ट होती है तो कम से कम चार-चे महिने के लिए तो वो अंदर गया है अपने अच्छे कासे केरियर को बरबाद कर दिया बेवकूफ ने और अधर बेग खुछी से फूला नहीं समारा होगा क्या कहते हो यश्वन्त जी प्राब्लेम तो वाकर बहुत बड़ी है आप तो पहले आना उसकर चुके हैं कि आप एलेक्शन नहीं लड़ेंगे इस बार तो मेरी भी समझ में नहीं आ रहा है कि करना क्या चलिए चोटा मू और बड़ी बात ना हो तो एक बात कहूं बोलिए अगर आपको कोई आपती ना हो तो आप अपनी बहु अनुरादा जी को एलेक्शन में क्यों नहीं खड़ा कर देते घर किसी घर में रह जाएगी और यहां तक विवेक जी की बात है दो चार महीने में भूली भाली जंता इस कांट को तो भूली जाएगी अगर अनुरादाजी तयार हो तो मैं बात कर लूगा है कमांड से आज तक तो सिर्प सुना था कि इंसान भी कभी कभी किर्गिट की तारा रंग बतलते हैं आज देख भी लेओ देखो अनुरादाब देख रही हूं बाबा सब देख रही हूं आपको तो बिस्नेस और पॉलिटिक्स में औरतों का बोलना पिल्कुल पसद नहीं था ना तो आप क्या हुआ वक्त की नदाकत को समझो बेटी अब अब कुछे दिन रह गए हैं एलेक्शन में और यह चौहान खांदान की इज़त और विवेक की इज़त का सवाल है और बेटा एक पतीव्रता औरत होने के नाते तुम्हारा यह फर्ज बनता है कि इस इज़त को संभालो तो आप चाहते हैं कि मैं पतीव्रता बनकर आपके बेटे की हरकतों को नजर अंदास करतूं और पॉलिटिक्स में उतर कर बली का बक्रा बन जाओं कल तक तो घर के बाहर कदम रखने के लिए मुझे आपकी इजाज़त लेनी पड़ती थी और अब वही अनुराधा चौहान चौराहे पर खड़े होकर सारी दुनिया के सामने वोटों की भीग बांगेगी उससे आपकी इसको कोई तर्क नहीं पड़ेगा वाह एक बार जड़ा ठंडे दिमाग से सुचो यह मेरी तुमसे पर्सनल एक्वेस्ट है हाँ पटाव हाँ लोग अपने सेलफिश इंट्रेस्स के लिए क्या क्या करते है कि उनके लिए कि इतना असान था कहना है पॉलिटिक्स दॉन में कपफ दी मुझे कुछ समझ में यह रम्ने क्या करूए हुब एक बात वताओ न barrु तुमिंग धू थिन थी तुम्हार व्लूD क्या है तुम्हारी पैचान तुम्हारी पैचान क्या तुमिंधी थी कि इस घर में तुमारा दम गुठता है हो सकता है कि यही एक मौका हो खुली हवा में घूमने का अपनी पैचान पाने का देखो बीचा अपसे डाउंस तो हरी की जिन्दगी में आते रहते हैं लेकिन जानती हो बगवान ने इंसान को सबसे बड़ी चीज़ क्या दिये हैं मौका मौका एक जिंदगी जीने का कुछ कर दिखाने का बिधा आइसे शोड़ी जी एक दिखाने का कुछ कर दिखाने का बिचा अएसे भी चाहिज़ी जाए बाबा मैं तयार हूँ लेकिन एक बात याद रखिए यह फैसला मैंने आप लोगों के अलावा अपने लिए भी किया है और दूसरी बात मैं आपकी पॉलिटिक्स की दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं जानती हूँ उसकी तुम चिंता मत करो वेटी मुझे खुशी है कि तुमने चाहान खांदान की खातिरीय फैसला लिया है और जब तुमने फैसला ले लिया है तो तुम्हें मारदर्शक में मिल जाएगा आओ मैं तुम्हें किसी से मिलवाता हूँ आओ प्लानिंग कमिश्णा और एक्स्पेंडिच रिपोर्ट चाहें जो भी कहें यहां काम तो हमें करना पड़ता है न शुकला जी यह तो है मैं आपको बाद में फोन करता हूँ यश्वंत कुछ तुम जानती हो आज से तुम्हारा गुरू समान है अगर राजनीती में जिन्दगी भर सार उठा कर चलना है तो पहले कुछ कदम चुक कर चलने होंगे यही नियम है राजनीती का यश्वंत जी आज से अनुराधा तुम्हारी जिम्मेदारी है तुम्हें के लगता है काम हो जाएगा मैंने नगर से बात कर लिए अब देख आए आज से यह आपका ओफिस है और यह आपकी कुर्सी इस कुर्सी को ध्यान से देखिए यह कोई आम कुर्सी नहीं है इस कुर्सी पर बैठने की और टिके रेने की आदत आपको पड़ गई तो राजनीतिक आपका सफर बहुत आसान हो जाएगा कि चलिए कि मैं आपको और कुछ लोगों से मिलवाता हूं का इसका प्लीस कम इनसे मिलें यह पार्टी के सीनियर लीडर्स हैं परवेश खान साथ इंदुबें अनन्द भाईदेशाई रमेश दादा सोनावने और आप हैं मिलिंद राव पाटेल आए नमस्कार आप हैं स्वासने भावे और रश्मिताई जोशी यह पार्टी की सिटिंग अमेले हैं सबस यह पारुक नेपाली है और मुन्ना ठाकुर नमस्कार इनका रियल इस्टेट का बहुत बड़ा बिस्नेस है बहुत बड़ा आई तेजवान भाई असलम चट्था एक मिनिट यह और बेक साब को तो आप जादी है खुशाम दीड पार्टी में आपका स्वागत है शुक्रि आपकी इस्कूशन लोको से तुमने मुझे मिल पाया है हमारे पार्टी के मेरे में तो समझ में आता है इंद लेकिन ये शारुक का पाड़िया जैसे बिस्नेसमें और ठारुकन नेपाली और मुना ठाकुर जैसे गुंडे आय दिन अपने घपले और हतियाओ के वज़ए से अगवारों की सुरक्यों में रहते हैं इनका हमारी पार्टी से क्या लेना देना कि अनुरदाजी सत्ता हासिल करने के लिए और चलाने के लिए तीन चीजों का होना बहुत सब्सक्राइब होता है पैसा जो हमें बिजनेस मन देते हैं टाकत जो हमें फारुक ठाकु जैसे लोगों से मिलती है और इन दोनों चीजों का सही इस्तेमाल करने के लिए चाहिए होता है दिमाग जो हमारे पास है आप आप समझ जाओगी तीरे तीरे सब समझ जाओगी याश्वन जी एक मिनटे एक्स्जूज मी आम जस्कामें कहिए वेक्साद बीदे थास वादि विए सब्सकों को सब्सक्राब जाओगी थे में वेक्साधा इसते सब्सक्राइस क्ता है याजे — एक को सबतम जाखते है कि अभराइब अनुराद चाहाट द के बरो अजया जया जया दानागें गलों है लुग अरी घजा हों अनुराद चाहट त मागें बरो पर दम आने जया होड़ा मन आर तब चाहट अनुराद चाहट और इस स्थाहत है कर दो कर दो कर दो हमारी पार्टी यानि की राष्ट जन एकता मंच भले ही ओपोजिशन में रही हो लेकिन हमने बार बार आपकी जरूरतों को आपकी समस्याओं को सरकार के सामने प्रत्थक्ष रूप में रखा है खबसूरत है पर विचारी का मरत तो जेल में है श्री महिंद्र चोहान ने पिछले साल में जो काम किया है वह आपके सामने तो है ही कि मैं उनकी बहू तो हूँ लेकिन उसके अलावा एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल भी इस ओरत में दम नहीं है बिड़ो वेक वाली बात नहीं है और आपकी समस्यां को समझ कर आजाद नगर को रहने के लिए एक बहतर जगे बना सकती हूं मुझे आपका समर्थन चाहिए उसकी पूरी उमीद रखती हूं क्या बोलता मौनलाल पकारे लिए तो चला संदाज है अटा बावा धन्यवाद सियासत की नहीं नहीं दूलन है दिरें दिरें सीख जाएगी धन्यवाद हुआ है अन्यू आओ अनु बैठो किरन क्यों आई थी यहां पर क्यों दोस्त मेरी कहीं भी मिलने के लिए आ सकती है तुम सब पूछ के आएगी वह सब ठीक है मुझे वटाव एलेक्शन का काम कैसे चल रहा है ठीक ही चल रहा है गुट्ट् चिंता करने की कोई बात ही नहीं है मैंने और बाबाने आजाद नगर में इतना काम किया है कि हमारा नाम लेकर वहां कोई भी जीव जाएगा ऐसे की देखरी यहां अब हम भी तक उतराने दिमाग से तुम मेरी मसेत कर रहे हो किसी को इतनी बेरहमी से मारकर तो निति बेशर्मी से कैसे रह सकते हो तो क्या करूं नचाहों आई होगी गलती तुम इसे गलती करते हो यह तुम्हारा प्लांडय रेक्ट्र है विव मेरी गलती की बात करती है अपनी सोच चोहान खांदान के लेवल की बिना तुम्हारी आउकाती क्या है मुझे तुम से खेनाती है विवेक क्या वो रेवेजा तिकाती है साली पिच विवेक चोहान के साथ मेरी गलती की बात करती है अपनी सोच चोहान खांदान के लेवल की बिना तुम्हारी आउकाती क्या है तुम्हारी आउकाती क्या है पूच सकता हूं एलेक्शन ना लड़ने का फैसला आपने क्या सोच कर लिया क्यों लड़ू ये लेक्शन किसके लिए विवेक के लिए जो ये कहता है कि चौहान खांदान के लेवल के बगेर मेरी उकादी क्या है ठीकी तो कहता है मैं तो खुद भूल चुकी हूँ के मेरी पहचान क्या है यहां देखवानो रदा इधर ये दुनिया की सबसे बड़ी डिमॉक्रसी है सबसे बड़ा प्रजातन यहां की सौ करोड जनता ने नजाने कितनी बार वो डाल डाल कर चंद नेताओं के हाथों में सत्ता थमाई अपनी जिंदगी के फैसले करने का हक उन्हें दिया और इन नेताओं ने क्या किया बार बार उसी जनता का विश्वास तोड़ा और इस हद तक तोड़ा कि आज आदी से ज्यादा जनता वो डालने तक को नहीं जाती है और तुम जैसे पड़े लिखे लोग जिनके पास बच्पन से सब कुछ होता है वो कुछ नहीं करना चाहते हैं कभी-कभी तो यह भी कहळालते है का अऽ अल्व है तो अच्छा था तोस्हां के बात करते हैं चुछ जानती हो तुम्हारे सथा दिक्कत क्या है हो तुम अपने आचीत में खोचके यो तुमहें पहचान अपने अचीत में तक्दीर ने तुम्हें बहुत अच्छा मौका दिया है कुछ कर दिखाने का अपनी पहचान वानने का उसे इतनी आसरे से मत खोने देना कि अनुग कि वादा करो कि कल सुबह मुझे अलग अनुराधा दिखाई देगी कि अनुराधा चौहान मुझे बहुत हसी आती है जब भी ये नाम सुनता हूं कि कैवार मुझे लगता है कि राष्ट्रिय जनेकता मंच के बहुत बुरे दिन आ गया है जो उन्हें अनुराधा चौहान जैसे लोगों को टिकेट देना पड़ रहा है मैं पूचता हूं उसे कि इस बल्बूते पर टिकेट दिया गया है सिर्फ इसलिए कि वह चौहान खांदान की बहु है कि यही परंपड़ा है चौहान खांदान की जिसने एक मासूम लड़की का कत्ल किया है यश्वंत कि मीड़ माइक अनुराधा इसमत तम्हारे पास यश्वंत गिफ मीड़ माइक अरे राज लीटी कोई बच्टों का खेल नहीं के जिसे देखा कर चला आया अरे यह कल की छोगरी क्या जाने की पॉलिटिक्स किस बला का नाम है यह और बेहनों यह तो बिवेक इसका पैसला अजालत करने वाली है यहां खड़े होकर चिलाने से बहतर मैं महात्रे साब को यह यादि लाना चाहती हूं कि पुलीस में ऐसे कुछ केसिस उनके खिलाफ भी दरज हैं पिछले 50 सालों में पहली बार आजाद नगर शेत्र से एक औरत आपका प्रतिनिधित्व लेकिं जनता की सेवा करने का ज़बा है मुझमें जनता की सेवा करने के लिए उनके रोजमरा की दिक्कतों को समझने की जरूरत होती है और यह एक और से बहतर कोई नहीं समझ सकता हाँ याद रहे आज भी मर्द के लाख दबाई जाने के बावजूद इस देश का हर घर और ही चलाती है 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 था है था था बाई में दूल इसकी दो निगल पड़ी है कि क्या बोले है है अधिया ऐट करें मोला फिर कुछ अंडास नि जाने का अधिका असन्डास इसकी जरुए तो भी मात्रे को करने वाली है अधियुद भई हुआ । है यह यह बहुत रिलेक से जीत गेए है कि यह लेक्षेन भलए मेरी बहुने जीता हो लेकिन यह सारा खेल तो अब अरे बहाई चलिए यात्रा की तयारी हो चुकिया आजले इंतजार कर रहे हैं चलिए चलो जो चलो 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 आजा हाँ है जर्डाल ऑश्या और सबस्केब अनुova सबस्केब अ सबस्केब यसवान अ संसपर में प्थमाफा तुनहां पॉषिशा आए झालत को हाँ! तो विवेक, कोश अना तुम, तुमारी बीवी ये लेक्षन जीत गई उसे तो जीतना ही था पर अफसोस इस बात का है कि हम लोग सक्ता में नहीं आ सके प्रशांद कुलकर्णी ने चोटी-मोटी पार्टियों के साथ गडबंदन करके अपनी सरकार बना रही है कि मैं भी देखता हूं यह कुलकर्णी की सरकार कितने दिन चलती है एक बार मुझे बाहर तो निकले दो क्यों अरे इर्वान मेरे बेल का क्या हो गया अरे वो जो विटनेस से उनको ख्रीलो यार और वो क्या इंस्पेक्टर कना पावार पावार का कुछ बंदोवास करो चिंता मत करो हो जाएगा चिंता मत करो योगे नहीं अरे हां पावार एक जोग सुनो यार कहता है दुनिया में आए हो तो कर्जाओ को ऐसा काम गली गली से आवाज आए अब्बाजान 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 पावार क्या हो रहा है जब खार में मर्डर हुआ था उसका इंवेस्केशन हो रहा है और सर वह विवेक्चान की जोपेंडल नहीं कर रहे हो उसका चार्ज वागले को देदो योज़ों कि यह मेरा ओर तुम्हारा ट्राफवर कांदेवली जोन में हो चुका है लेकिन सर यह अपने सीनियर्स के ओडर सुनना तुभाई द्यूटी का किस्था है ओके जी सर अरसलो मेरी अनिवर्सी सेलिबरेशन की कुछ इंविटीशन कार्ट से कुछ पलिटीशन और बाटीशन के लिए ज़रा बाट देए थीक है पावार तुम वही इंस्पेक्टर हो ना जो मेरे पती यानि की विवेक का केस हैंडल कर रहा है केस हैंडल करता था मैडम अब वह केस कोई और ऑफिसर हैंडल कर रहा है क्यों वो तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए मैडम कि और पैसे की ताकत और नेताओं के डर की वज़े से इस सिस्टम में कुछ भी हो सकता है मैडम कुछ भी अपके पति देव तो कुछ ही दिनों में चुट जाएंगे मैडम कि हो सकता है मुझे उन्हें सेलूड भी करना पड़े अब लोग नेता जो ठहरे सिस्टम मैडम सिस्टम अब मेरी पांचवी ट्रांसफर के बाद मैं रात भर नाकाबंदी करूं या अपने सिनियर की शाधी के साल गिरा के कार्ड बाटता फिरूं इसी को क्या फर्क पड़ता है मैडम चलता हो मैडम की हिए पार्ट में जरूरा को को नांठाटरों। नाम क्या तर्ंबूर्ण कुछ डिकाइ नहीं नहीं आप क्या सुखत्र था आप कार राणवर्स अट्रम्यूर्स अटिविस्ट व्हेर निए रज्ट के लिए रादार के लिए न है भात कां किया है देखती हुआ , देखती है। य्रॉप भी तुए शीजान्मी पहिaxterों के चाहिए लिए। थेखेंगे डिहे। य även याश्वडः। घम दो एग ही यश्वडब ऑई व्जान्मी कमनेगें। देखेंसी दो ओ दो जान्यॉड प्रड्री एका। Sir मैं आपको Superstar से मिल भाता हूँ है इन आई कर्षा चामिंग MP आड़े सून तुबी केबिनिट मिनिस्टर जो आजकल गोडु जी एक फिल्म का 1 crore रहे है रहे हैं और 3 बहुत बढदे बानरो की सिंज सांइ कर चुकेे हैं तो गोडुलेश्टनलेश्टनेश्टन करे तक झे डार यहां नमस्टनु झाल किहाँ नगए सबन्वाइन करे दो करें सरका हैं प्रपोजल बनाते है आई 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 तो क्या हुआ रॉनल्ल रिगन भी तो पहले एक्टर ही थे और आज कल एक्टर तो पॉलिटिशन बनी जाते हैं करिक्टप्राओ एक प्रसाइड से इसाल अई पर सथाउड शे रहां कर दोएं इसे प्रसाइड कर दो क्या है वाँ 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 प्यूटी इसका फ्यूचर बडाप राइट है कि इसे कोई रोख सता है क्या जी वो गरें लोग थे अच्छा वह तो मुझे अपने घर लिया वरना वहां अस्ते हैं से मेरे पेट में दर्द हो जाता और वह प्रादीप किशन पागल है वह उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था काया हुआ्जय बार्द ओट obsदा श़ार जैश्ता लिए T दी gहां ठाजल बार बिकर्णा जाऑ तो में जाल काया है हाै तुर्मार्भHS अच्छी क्या चीज है शायद भूली गई थी आज एक बहुत अर्से के बाद है फिर खुश हूँ कि और उसकी वचा तो हूँ गुन गुन आती है गीत गाती है जिन्दगी तुम जाए तो मस्कुराती है खिल खिलाती है जिन्दगी तुम जाए तो दिल में अब जैसे कलियां से खिलती है गुल खिलाती है मेहके जाती है जिन्दगी तुम जाए तो गुन गुन आती है गीत गाती है जिन्दगी तुम जाए तो मस्कुराती है खिल खिलाती है जिन्दगी तुम जाए तो मस्कारती है जिन्दगी ।ुम जाए तो फिल खिलाती है मन्मधदी तुम जाए तो कर दो ना हुआ है बेचे ने एक लहर थी अब उसे मिल गए जए किनारे बेटाब एक नदर थी अब उसे मिल जए है नजारे दिल में आप जैसे तस्वीर बनती है गुदगदाती है छिड़ जाती है जिंदगी तुम जवाएं तो गुदगदाती है गीत गाती है जिंदगी तुम जवाएं तो हाया जो दिल ने तुमको दिंदगी तुम आगि पर तुम जवाएं तुम जवाएं तुम जवाएं पाया जो दिल ने तुमको जिल्दगी हर खुशी पा गई है मेरे हम सफर हो तुम जो राह में रोशनी शा गई है दिल में उब जैसे खिरने से छंती है जिल मिलाती है जग में गाती है जिन्दगी है तुम जो राह में तुम जो राह में पाती है जिन्दगे तुम जो आए तू मुस्कुराती है, खिलाती है जिन्दगे तुम जो आए तू कि नमस्ते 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 मैडम यह फाइल चौहान साप ने विजवाई है और आपको साइन करने को कहा है कैसी फाइल है इसमें कुछ सड़क बनाने के कॉंट्रैक्ट्स है और एक होटल का फ्लोर बढ़ाने का रकमेंडेशन है कि अधिक है तक तो यहां पर कर साइन करते है कि हाँ रखिये बाद में आई कि अ कि कि अ कि अधिक है कि तुम समाज के लिए हमेशा अच्छा काम करोगी लेकिन है लेकिन मेरे हिसाब से राजनीतिय में अगर आपको एक अच्छा काम करना है तो चार गलत काम करने पड़ते हैं कि हो सकता है कि गंदगी को साफ करते करते कुछ गंदी चीटें हमारे दामन पर भी पड़ जाएं कि लेकिन इतनी क्विमत तो हमें चुकानी पड़ेगी है ना कर दो साइंग कि यश्वंद मेरा काम करोगे इंस्पेक्टर उद्धाफ बवार का ट्रांस्टर रुखवा दो कि यह कि विवेक का केस तो उसे ले ही चुके है तो ट्रांसटर की बज़े से उसके बीवी बच्चों को क्यों परिशानी दें अनू यह सिर्फ ट्रांसटर का साथ यश्वंद अभी अभी मैंने शायद चार गलत काम किये उसके बदले तो चार अच्छा काम कर लोग कि अधियें साहब हम लोगों ने अपनी सरकार तो बना ली वह लोगों को चौकस रहना पड़ेगा हर वर्त लेकिन आपको ऐसे क्यों लगता है कुल करनी साहब आप तो जानते हैं कि अपोजिशन वालों का कोई भरोसा नहीं है लेकिन आप बेफिक्र रहें मेरी पार्टी के सारे लोग हर हाल में आप ही को सपोर्ट करेंगे क्यों मातरे साहब जी बिलकुल इसमें कोई शकी नहीं है गुड़्ट मुझे आपसे यह उम्मिद की नमस्ते एक बात समझ में नहीं आई है अनुराधा के लिए तुमने वह इंस्पेक्टर पवार का ट्रांसफर क्यों रुखवा दिया आप तो जानते हैं वेक साथ बहुत कम दिनों में आनुराधा की पॉप्लेरिटी कि इतनी बढ़ देए आज की तारिक में तीस से चालीस हैं उसके पास हमारे हाथ मिलाने का वक्ता गया है यश्वन मैंने कमाल पाशा और गोविन मात्रे से बाग चलाई है इन दोनों के सभी हमारे साथ आने के तयार हैं इसके अलावा कुछ इंडिपेंदेंस भी राजी हो गए हैं इन सब के साथ हम आराम से गटबंदन की सरकार बना सकते हैं और चीफ मिनिस्टर की पोस्ट पहले सब को तोड़ तो लें उसके बाद वक्त आने पर बैट करते हैं कर लेंगी और महेंद्र चौहान वे वैसे भी कुछ नहीं है और उसकी बहु अनुडाधा अनू वो तो वैसे भी हमारी चत्य चाया में है नहीं हरकत में ही बरकत है आप मेरी चोड़िये और पूना की सुनाईए पूना की क्या बताएं दो हफ्तों से सेटिंग कर रहा था श्रद्धा जी की अली हाथ ही नहीं आती थी पिछले साल कैसे नासिक में दौड़ कर चलिया थी कमरे में पिछले साल जब प्रचार के लिए नाकपुर गए थे याद है आरती जी के साथ भी हमारा कुछ ऐसा ही किससा था जाने का मौका मिले नहीं बैठे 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 ना किया रित्यागी क्या बोला था तु बहुत मज़ा आता है प्रचार पे जाने का अरे बिस्तर में कितना बड़ा तीस मार्खा है ना तु यह सब किसे सुन चुकी हुए तेरे और मिश्रा प्रचार पे जाने के मौके ढूंटे हैं आप आपको पता है जब आप प्रचार पर होते हैं तो यहां आपकी औरत किसके साथ सोती है बताओ आज के बाद तुम मेंसे किसी ने इस पार्टी की कोई भी लड़की के लिए कुछ कहा न तो ऐसा हश्रक करूंगी कि मर्द होने का एहसास बूल जाओगे तुम लोग जलो श्रोता है पावार नमस्कार मैंडम अपसे जरूरी बात करने थे मैंडम कहो मैंडम मेरी बात का बुरा मत मानिया आज तक मैंने सभी नेताओं को पुलिस वलों की ट्रांसपर करवाते देखा है लेकिन किसी भी नेता को पुलिस वलों की ट्रांसपर रोकवाते न देखा है न सुना है मैंडम जिन्दगी मैं पहली बार देख रहा हूं धन्यवाद मैं मैं आपको धन्यवत देना है कि मेरी कभी भी जरूरत हो कोई भी काम हो जाद कीजी चाहिन अनुराधा जी माजी पाटी ओफिस से आ रही है जी ओफिस में काफी काम रहा होगा जी वो कुछ फाइस और टेंडर कर रही थी या यश्वेंट के साथ गुल्चरे ओड़ा रही थी घर की इसके बात ने इसकी माँ को छोड़ क्यों दिया ऐसी हरकते तो तुम लोगों के खुम में माजी तबकर तो अपना मूँ काला करके आ तो नहीं थोड़ा तूने हमें जुक गई उस कुट्टे यस्वंत के सामने जुकी उसी इंसान के सामने जब आप लोगे मतलब के लिए जुकी तो ठीक था अगर मैं अपने ही खुशी के लिए जुकी हूँ तो आपकी इज़त में पर्षा गया आज इस घर में क्यारेक्टर और विश्वास घात की बाते हो रही है अरे विश्वास घात तो मेरे साथ हुआ जब मैंने देखा कि शादी के बाद भी विवेक पेमली रखे लोगों छोड़ा नहीं चाहिए वो घर में हो या जेल में आज मेरे क्यारेक्टर की वज़े से आप लोग कहीं मुह दिखाने लाइक में रहे हैं माजी आप लोगों की दुआ से अब कुछ वक्त मुझे भी राजनीती में हो गया है जिससे मुझे पता चला कि आपके पती यानि के मेरे ससुर ने दस साल से पूना में एक रखेल पाल रखी है जिसके वो तीन अपॉर्शिंस भी करा चुके है उस दिन से मैं कहीं मुह दिखाने के लाइक नहीं रही माजी लगता है ऐसी हरकते आपके खून में हैं मेरे खून में नहीं ताली कुल्टा निकल मुझ पर हाथ उठाने की खलती मत करना मैं सरकारी फ्लाट में जा रही हूं शिरके जब तक मैं अपना सामान ना ले आओं यहीं खड़े रहना जी इन लोगों का भरोसा नहीं पता चला किचिन में ले जाकर चला दिया और कर खबर ये छपी के एकसिदेंट था माजी अच्छी परिभाश्या है आपके पतिव्रता की मर्चाहें लाख गुना करें उसे कोई सजा नहीं लेकिन और अपनी खुशी के लिए एक पर कदम उठाए तो उसे कुलता और कुल अच्छी नहीं कहा जाता है यश्छी नहीं कहा जाता है यश्वन्थ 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 अनु मुझे लगता है कि तुमने जो भी किया है ठीक किया है मैं हमेशा मानता आया हूं कि इंसान को किसी के सहरे के बजाए खुद अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए मैं और बेग मिलकर एक साजा सरकार बानाने जा रहे हैं किया तुम मेरा साथ होगी पूरे सयाद भए कोटवार भए कोटवार भए कोटवार अजी आई दूसकार अजी आई दूसकार हो रस्याद भए कोटवार अबर काहे का वो करेंगे मेरी देखवार अबर काहे का अब मैं सारी नगरियां के हो रानी मैं करूँ चाहिए जितनी भी वनमानी कौन है, कौन है, कौन है जो करेगा सवाल अब डर खाएगा मुरसिया, मुरसिया, मुरसिया वैको तवाल अब डर कहीं का काम अंतर का लूगी नजरियां से मुक्त सावान लूगी बजरियां से काम अंतर का लूगी नजरियां से मुक्त सावान लूगी बजरियां से जो भी जाओं मंगा लोगी ताने में किसकी हमत करे देर लाने में रात दिन, रात दिन, रात दिन में करूंगी तामाल अब डर कहीं का मुरसियां, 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 वैको दवाल अब डर कहीं का जो भी आएगा नचला ना गाएगा तीवी जे ठोंगी तो साप जाएगा जो भी आएगा नजरा ना लाएगा तीवी देखोंगी सब कप जाएगा मेरे नखरे उचाएगे सावरिया घूंगी लेंगे सरकारी मोटरिया मैं लुटाओंगी, मैं लुटाओंगी मैं लुटाओंगी सरकारी माल अब डरिकाएगा मोरे सया, मोरे सया मोरे सया, मैं एक उतवाल अब डरिकाएगा वो करेंगी मेरी देखबाल अब डरिकाएगा अब मैं तारी नजरिया के घुरानी मैं करूं चाहे जितनी भी मनवानी कौन है, कौन है कौन है, जो करेगा सवाल अब डरिकाएगा मुहसया, मोरे सया, मोरे सया बहे Explosionवाल अब डरिकाएगा वो अब डरिकाएगा वाअ मोरे सया, मोरे सया, मैं गउतवाल करेंगी मिटने ब्रावन देखबाल मोरे सउमा जार अए बहुराएः आन देख़एगा वेठी तुष्प वेठी तुष्प वेठी जाँ करेड़ पार वेठी झाल हरां साथ इस कि चलो कि सबकुछ लगबग तैय हो चुका है कुछी दिनों में हम गवर्नर साब के पास सरकार बनाने का प्रस्ताव ले जाएंगे अनु अब तुम बता तुम्हे कौन सी पुष्ट चहिए यश्वन्थ सरकार बनाने के लिए कर वह सब करना सब्रूरी था क्या है अनु करना पड़ता लोगों को खुश रखना पड़ता है विसनु इंटरेंड़ लड़कियां ती देखा जाये तो एक तरीके से हम वेशा व्रती को बढ़ावा दे रहे हैं इत वस शेयर प्रॉस्टिटूशन देखो आन्वारादा हमने ने रोका लेकिन यह माने नहीं सर हाँ ठीक है तुम लोग जाओ जी कि अचानने के बात में बड़ोगा तुम्हें तुम्हें बात में देख लूगा और तू मुझ पर हाथ उठाने की खलती मत करना तुमने मुझसे मेरी आउकाद पूछी थी ना आज मैं तुम्हें अपनी आउकाद बताती हूँ आई एम सिटिंग एम एले पुलीस स्टेशन में मेरे एक फोन कॉल करने पर तुम्हारी बेल कैंसल हो सकती है बहतर होगा कि तुम यहां से चले जाओ कि देख लोगा जंदोन को पिर्वनस खाव वे तालाक मुझे जल सजल चाहिए еля mageет फास्ट आई युए पादियो कि एप्वेर चुहानसा है ताइड की इमर्जानशी मिटिंग हें इक गंघे मैं ऐसा ब inspector जारह हो बाबा इस कार् 포인atz The television six입니다 एक घंटे में मैं भी चलता हूं जान सकता हूं इतने शॉर्ट नोटिस पे पार्टी की ये मीटिंग क्यों बुलाई गई बात ये है कि हमारी पार्टी ने और पार्टियों के साथ गट बंदन करके सरकार बनाने का फैसला किया है और अजी छोड़िए आप क्या बताएंगे मैं खुलकर बताता हूं पाशा गायक कवार्ड और फालके की पार्टियां हमारे साथ आ गई हैं इसके अलावा तक्रिबन हमारे साथ आने के लिए राजी हो गए हैं उनके सपोर्ट के लेटर्स पहुंच चुके हैं अनुराधा और उसका गुरुप भी हमारे साथ है अब हम सब मिलकर भारी बहुमत से सरकार बना रहे हैं और अब आप बताईए आप और आपके लोग हमारे साथ हैं या नहीं वह सब तर ठीक है लेकिन मैं जान सकता हूं चीफ मिनिस्टर कौन बनेगा हाई कमान की मंसा यही है कि सीम यश्वंतिया बेक सामिस को एक बनेगा अन्ना सहब इन लोगों के तलवे चाटने से तो बहतर है कि मैं अपनी अलग पार्टी बनाऊंगा या फिर अपने सपोर्टर्स को लेकर के अपोजिशन में बैठूंगा बेटर हैं सरकार तो हम फिर अब आसानी से बना लेंगे क्यों यश्वन तो यश्वन यह सिला दिया तुमने मेरे अहसानों का माफ किजिए चौहान साथ लेकिन आपने मुझ पर कोई अहसान नहीं किया मैं आपकी जरूरत था दर इस नथिंग कॉल्ड फेवर इंपॉलिटिक्स तु जुँ जागे गारी में बैट। को तो दिखा दी तुने अपनी असलियत मिस्टर चौहान अपका बेटा तो मुझसे कलाग मांग चुका है अब मैं आपकी बहू नहीं रही मैंने तो अपनी असलियत पहचान लिए अब आप अपनी अवकाद पहचाने आप खतम हो चुके हैं तो चौहांस अफिनिश्ट कि अब आप कि या सोच रहा है तूश्ट रहा हूं तुनुकी कमर कैसे तोड़ी चाहें प्रिया चरित्रम देवम नजानम बाबा बहुत पहले मेरे को किसी ने एक बात कहा था अगर इंसान की रीड की हड़ी को तोड़ दिया जाए तो वो खड़ा नहीं हो सकता मतलब क्या है तेरा मतलब यह है कि अनुराधा जी की रीड की हड़ी है यश्वन्त अगर वो तूड़ जाए तो अनुराधा जी अपने आप ही खतम हो जाएगी कि कि अ कि मेरे पास एक बहुत बढ़िया है काम समझा दिया इनको जावराने का ने इस दंदय में साब पुराने चावल है निवेक भाई हम सब आपके साथ हैं चिंता मत कीजिए कल सुबह अखवार की सुर्ख्यां वही बोलेंगी जो आप चाहते हैं जब इसान का वक्त बुरा चला हो ना तो उसे कोई नया फैसला नहीं करना चाहिए इसलिए फिलहाल तुम सीम बनने के खौप देखना बंद कर दो मतलब तुम्हारे और अनुडाधा के कारवनामों के चर्चे हर गली कूचे में फैले हुए हैं तुम्हें इस बात का एसास है कि इसे पार्टी की इमेज को कितना नुक्सान पहुंचा है और वो भी उस समय जब हम सरकार बनाने जा रहे हैं तुम्हारे जगह अगर मेरी जैसा कोई और होता तो अब तक विवेक का कुछ इंतिजाम कर चुका होता है लेकिन जब रखेल मना करें तो कोई ख्याकर सकता है कि नहीं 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 मुझ पर चिलाने से कुछ नहीं होगा मर्द पर जब और अवरत का साय पर जाता है ना तो उसकी सोचने की शक्ति चरी जाती है इसलिए घर जाकर आराम से ठंडे दिमाग से सोचो और मेरी बात पर गौहर करो रास्ता तुम्हें अपने आप मिल जाएगा हुआ है कि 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 है कि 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 अलो कि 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 अधिए कि बैठा है रांड के साथ कि बहुत मजा कर लिया तुम दोनों ने आज का पर पढ़ा है मजा आया है अब जनता को क्या जवाब देगा रहे तू अब तो शुरुआ थे कुट्टे आगे आगे देख होता है क्या कर अब देख होता है कर देख होता है हाँ कर दो कर तो कर दो जे घाप उति हम एड़ा है? इसले किया किया हुआ है? अँना साय बागा है, अँना साय बागा है घर के भा औा हाल देखो हर एक नाक्य पे वायरलेस है समझ में है सब्सक्राइब बंदो बस कड़क चाहिए कि इनको सब्सक्राइब क्यों क्या हुआ मैडम आप जानती नहीं है चहान के अंडरवल के साथ काफी अच्छे कनेक्शन अधिन पुराने दूस्माने निकाली और विवेग बीज में लिए साथ अंच्छान पार्टी के अधिक चले जिलिए प्लीज चले जिलिए चौहन के पार्टी वरकर्स काफी कुछ समय है किसी भी बाग कुछ भी हो सकता है प्लीज मेरी दिख्वेश से आप लेंसे चले जिलिए आप लोगों को दिली इसलिए बुलाया गया है क्योंकि हाई कमांड आपके आप सीम अध्वेदों से बहुत नाराज है कि माना कि तुमने इतने साल पार्टी के लिए बहुत अच्छे काम किये हैं अब आज तुम्हारी खराब इमेज की वज़े से पार्टी को बहुत धक्का पहुंचा है ऐसे में सीम की पोस्ट तुम्हें किस बिना पर दी जाए शहर के बच्चे बच्चे की जुबान पर इसके और अनुरादा के कारणामों के चर्चे हैं बेग साफ पिछले 20 सालों के आपके काले करतुद अगर लोगों के सामने आ जाए तो आप कहीं के नहीं रहे जाएंगे तो यह थोड़ा सा वक चाहिए तो फिलाल आप जा सकते हैं शुक्रिया है कि आए कि क्या सोच रहे हैं दिक्षित साब हुँआ कि सोच रहा हो कि यश्वनत और बेग के अलावा इस स्टेट में हमारे कोई तीसरा पहलू है नहीं कि मैं विश्य के लिए कौन हो सकते हैं एक शक्स है मेरी नजर में अनुराधा जी माना कि उनका तजुर्बा से आदा नहीं है लेकिन एक सबसाल साल से उनकी पॉपॉलारेटी बहुत बढ़ रही है और रही इल्जाम की बात वो तो हम जैसे पॉलिटिशन्स पर छोटे मोटे इल्जाम लगते ही रहते हैं कि शायद तुम ठीक है ते हमें अनुराधा के बारे में कि अनुराधा बेटी कैसी हो बस ठीक हूं क्या बात है बेटा कुछ परिशान लग रही है वह क्या है कि अना साहब हाला कि कुछ वक्त अब राजनीती में मुझे भी हो गया है मैं अपसे सत्ता का मतलब पूछना चाहती हूं तो बेटे बेग और यश्वन के पास जाना चाहिए था उनके जैसे कितने लोग मेरे पास में आये सीख कर गए लेकिन मेरे बताए हुए रास्ते पर चलना शायद उनको मुश्किल लगा वैपारी और अप्रादियों से हाथ मिलाकर कानून को अपनी कट्पुतली बनाकर कैसे सामराज इस्थापित करते हैं यह वह बताएंगे तो आपकी नजरों में क्या है कि मतलब होता एक मौका बेटी मौका परिवर्तन लाने का समाज में बदलाव लाने का जनता का उद्धार करने का गरीबों की सेवा करने का लेकिन यह सब काम के लिए काफी हिम्मत और धीरच की जुरूत होती है और हमारे नेता उन्हें अपनी जेब भने से एक दूसरे की चड़े काटने से पुरसत मिले तो ना अना साब आप इतने सालों से इस माहोल को बरताश कैसे कर रहे हैं एक उमीद पीटे कोई तो ऐसा आएगा जिसमें हिम्मतों की परिवर्दल आ सके इस सिस्टम को बदल डाले वो मीद भी अच्छे में चलती हो अना साब चलती है अरे अश्वत इतनी राद गए क्या बात है कुछ नहीं तुमसे कुछ ज़रूरी बाते करनी थी कि बोलो कि बेग अपने आउकाद पर आ गया है पर मैंने कुछ ऐसा किया है कि उसे इस शहर में सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा अब अगर तुम और तुम्हारे मेरे साथ आते हो तो मुझे सीम बनने से कोई रोक नहीं सकता है हुँ एक बात पताव यश्वंत हमारी पार्टी में तुम्हारे अलावा कोई और भी तो हो सकता है सीम बनने के लाइग मेरे अलावा और कुन हो सकता है अन्ना साहिप अन्ना साहिप तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया है जिन्दगी भर शराफत का बोश्ट होते रहे फिर भी कुछ नहीं हो पाया उनका सीम बनने के लिए सिर्फ शरीफ होना काफी नहीं है तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो तुम्हारे भी कुछ उसूल कुछ आदर्श है भर अफसोस तुम भी उनेताओं में से निकले जो सत्ता की लालच में तरूरत पढ़ने पर अपनी बहु तो क्या अपनी मा को भी बेच सकते हैं कि अगर आपको लोगों के लिए कुछ काम करना है तो सत्ता पूरी तरह से आपके हाथ में होना जरूरी होता है और यह वो मौका है अनुराधा लेकिन तुम और तों को कौन समझा है बात बात पर जजबात ही हो जाती हो कि इसी ने ठीक ही कहा है अड़तें दिमाग से नहीं दिल से सोचती है और मैं यह कहती हूं कि तुम मर्दों की सोच गुटनो और दिल के बीच में खतम हो जाती है अनुराधा यह मत भूलो अनुराधा अज तुम जहां हो मेरी वजह से हो यह सत्ता यह कुर्सी यह लालबत्य वाली कारी यह सब मेरी वजह से हैं मुझे कल सुबह तक तुम्हारा जवाब चाहिए वरना अगर मैं चाहूं तो कल शाम तक इस्टेट में दस आनुराधा और खड़ी कर सकता हूं कल सुबह तक कि अज़ा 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 आपको ज़रा तकलिफ देने आया है क्या बात क्या बता हो मैडम तुम कहना क्या चाहते हो पवार मडम अपने देश की राजनीती में ऐसे इसे लोग है जो इलेक्षन से पहले जनता से वादे तो बहुत करते एक बर सत्ता में आने के बाद अपनी तीजोरिया भरने के अलावा उनको कुछ नहीं सुचता मैडम अपने रास्ते का कांटा हटाना उनके बाहे हाथ का खेल है मैडम इन सभी बुराईयों का प्रतिक है आपके राजनेति गुरू यश्वंत वर्दे जी मैडम मैडम मेरे डिपार्टमेंट के सुत्रों ने मुझे बताया आपके पती विवेक चवान का मर्डर यश्वंत वर्दे ने करवाया था मैं इतना है था चलता हूं आपकी सबसे बड़ी गल्टी क्या थी अपने यश्वंत वर्दे पर भरोसा किया जाहिन बुले रेगे सब नहीं सवामी जी तो पहुंच चुक है बाच्ची चल रही है जी नहीं मैं कल पहुंचूंगा नागपुर जी यहां नहीं तब तक आप बाकिया मेरेट से बात कर लीजिए जी थैंक यह थैंक्य थैंक्स तुम ठीकी कहते हो याश्वन्त मैं पेकार ही जजबाती हो जाती हूँ बार-बार फाल्तों के सवाल पूछती रहती हो मैं भूल गई थी के मेरे सामने इतना लंबा पॉलिटिकल करियर भी है आखेरे स्टेटिस बंगला यह लालबती वाली गाड़ी यह सब तुम ही ने तो दिलवाय है मुझे मैं तुम्हारा साथ देने को तयार हूँ अकर तुम चाहो तो कॉमान अनुम हो जाता है कभी कभी गुश्य में आखिर हम एक दूसरे के दोस्त हैं है ना और राजनीती का दूसरा नम समझाता ही तो है चलो मैं तुम्हें स्वामी जी से मिलवाता हूं काम आई आनुरादा जी आई बाकि सारे लोगों को तो आप जानती ही हैं इनसे मिलिये यह स्वामी जी है अनुरादा साइगल इस पूरी डिल में इनका बहुत बढ़ा हाथ है प्लीज तो सारी बातने तहरे स्वामी जी के आदेश के अनुसार लतेश रहा और शेक्टी साहब कमाल पाशा और गोईद मातर जी को 25 25 करोड रुपे देंगे अपने अपने मेलेस खरीबने के लिए ठीक है जी चार पाश दिनों के बाद पार्टी आए कमान के सामने मुख्यमंत्री की पोस्के लिए आप सब लोग मेरा नाम प्रस्तावित को तो किसको कौन सा पोट्पोलियो देना ये बात हम तैकरी चुके हैं जी बिलकुन वैसे व जी टी सियम्स की पोस्ट मैं ही लूगा है इस हाँ आँ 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 चाल लगता हूं फौन क्यों कि मेरी बात पर विश्वास नहीं था आपको क्या तुमने यह सब मुझे क्यों बता है कि पेग साहब कि राजनीती में मैं नहीं हूँ कि मैंने यश्वंत का साथ कि यह सोच कर दिया था कि एक तन आप जैसा कोई तजुर्बे का रादमी सियम बनेगा लेकिन मुझे यश्वंत की असलियत का क्या पता था पलभर में जो चौहां से बीस साल के रिष्टे को तोड़ सकता है वो आसानी से आपकी पीड में भी चुरा भोग सकता है यहां तक कि विवेक का कतल भी उसी नहीं करवा है था लोगों का विश्वास तोड़ना शायद उसकी आदत है इस सब के बाद कम से कम मैं तो उसे सीम की कुर्सी पर बैठकर मुस्कुराते हुए नहीं तेख सकते कि आपका पता नहीं चलती हो जर्वत पड़े तो याद कीजेगा सुल्टान याश्वन्त रात को नागपर से लोट रहा है मुंबाई नहीं पहुंचना चाहिए रास्ते में कि समझ गए ना किसी तरह की चूक नहीं होनी चाहिए अच्छी होगी मिटिंग इन सारे लोगाया थे जालगाव नासेक पारामती शोलापूर शारे आमेले जागाया थे हां पहुंच नहीं तोड़ी देर में याद बाई किसी चुछी पहुंच पहुंच कोच पहुंच पहुंच तरफ चुछी जयन सारे विया अलोग भाई झाल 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 तुम्हें क्या लगता है बेग और उनके आत्मी इतनी आसानी से मान जाएंगे वो सबाब मुझ पर छोड़ दीजे और चीफ मिनिस्टर की पोस्ट इसके लिए आप मुझे 24 घंटे का वक्त दीजे अन्ना साहब उन लोगों में जो हमारे साथ किया है हम प्यून के साथ वही कर सकते हैं आप विकर मत कीजिए मुझ पर छोड़ दीजे लतेश भाई हां जी मैडम इन लोगों को सब समझा दिया ना अब बिल्कुल टेंशन मत लिजिए इन लोगों का तो रोज का काम है मैंने उनको बराबर समझा दिया है कर दो कर दो कर दो कि इन सब का मतलब क्या है क्यों रही आदव यह सब तो तेरे लिए नया नहीं होगा तुने और बेग ने मिलकर नजाने कितने मेलेज को दराया और थमकाया होगा और तेरी बारी यही तो फट गई मेरे पास स्याता वक्त नहीं है आज की तारीख में तेरे कारनामों का अच्छा चिट्टा मेरे पास है अगर कल सुबे तक तेरे मेलेज का सपोर्ट मेरे पास नहीं आया तो डेप्यूटी सीम तो क्या अपनी गाओ के पंचायत के एलेक्शन बेभी खड़े होने के लाहिक नहीं रोगे तो कर चलो ड्राइबर कर दो कर दो कर दो कर दो अरे बाई तुमको कैबिनेट के अंदर इतना अच्छा पोजिसन दे रही है हैं वाकी की चिंता क्यों करते हो सब बंदोबस्त हो जाएगा लतेशा पर भरोसा करो मैं हूं ना ज्यादा वक्त नहीं है कल सुबह तक आप लोगों का सपोर्ट आजाना चाहिए सब्सक्राइब करें आज तो इंतजार करेंगी है आए बेग साथ अनुरादा जी बैठे हमारे कारकरता बहुत खोश हैं यह देखिया नुरादा जी सारे मेलेस के सपोर्ट के लेटर्स हैं अब हम गवर्नर साब के सामने जाकर अपनी सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं हमारी इस काम्याभी में आपका बहुत बड़ा हाथ है अनुरादा जी बोलिये इसके बदले में आप कौन सा पॉटफोलियों पसंद करेंगी बोलियों बोलिये अब सत्ता पूरी तरह से हमारे हाथ में है हुआ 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 है वो सब ठीक है पेक साहब पहले जरा इस पर तो नजर डाल दीजे लीजे क्या है यह है है मैं तो भूली गई आपको तो शायद पढ़ना भी नहीं आता है अच्छा पावार कर दो कि इसमें क्या लिखा हुआ है कि इसमें लिखा है सुल्तान और उसके आदमी पकड़े गए और उन्होंने कबूल किया है कि यश्वन का मर्डर वेक साब ने करवाया था कि इसे इन्होंने एक्सिदेंट का रूप दिया था और हां बेक साहब इसकी खबर पार्टी हाइक कमांड को भी है और अगर आप जेल की हवा नहीं खाना चाहते तो बहतर होगा कि आप बाहर जाकर अनाउंस करें कि आप पार्टी से इस्तिफा दे रहे हैं और हमारी सरकार के चीफ मिनिस्टर अन्ना साहिप जोशी होंगे हरामजादी कुटिया दोखेबास और तेरे भड़काने पर मैंने यश्वन्त को मरवाया और अब तू मेरी पीट में चुरा भूक रही है इस दो कोड़ी के इंस्पेक्टर के साथ मिलकर मेरे साथ गेम खेल रही है बाज़ार वारत अग में नहीं बाज़रू में नहीं बाज़रू में नहीं बाज़रू तुम लोग हो जिन्हों ने आज तक तक बाजार लगा कर विया पारियों और गुंडों के लिए दला लिकी जाओ बाहर जाकर अनाउंस्मेंट करो कहीं ऐसा नहों कि जेल की सजा काटने के बाद पहले की तरह सड़क पर कबाब का स्टॉल लगाते फिरो मुंसे आवास भी निकली ना सीधा चनाजा निकलेगा यहां से तेरा और रही बात तुम्हारे एमेलेज की बल्रॉब तुम लोग क्या करें बेक सहाव यह राजनीत है और यह सब आपी से तो सीखा है आए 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 बाहर चलके अनाउंस्मेंट करते हैं आए प्लीज आए ना जाएए मेरे तबियात अजानक कुछ खराबसी हो गई है ब्रेथलेस्नेस और ब्लड प्रेशर की शिकायत हो गई है डॉक्तर से बात हुई थी उन्हें मुझे आराम करने की सलाह दी है इसलिए मैंने फैसला किया है कि अब हमारी सरकार के सी एम अन्ना साहब होंगे वह एक नेक और इमानदार इंसान है उन्होंने पार्टी के लिए बहुत कुछ किया है जैहन पवार राजनी थी के कुछ नियम इन ही लोगों ने सिखाय थे मुझे सांप का जहर निकालने के लिए उसकी गरतन पकड़नी पड़ती है खेर इससे पहले के बेग घर पहुंचे उसे गिरिफतार कर लो मेरे डिपार्टमेंट वाले लोग अक्सर कहा करते थे मैंडम पुराई पर सच्चाई की जीत खली किताबी बात है वह गलत कहा करते थे जैए इन मारव कि अनुरादा जी आपकी पार्टी के सत्ता में आने के बावजूद आपने कोई पत्च जुकार ने किया जबकि आप चाहती तो चीत मिनेस से बन सकती थी राजनीती में होने का यह मतलब तो नहीं कि आपके पास कोई पद्र या पोजिशन हो और हां घर बैठे बैठे यह कहना बहुत आसान है कि आपके आसपास कुछ बदल नहीं सकता लेकिन अगर इस देश के आम आदमी ने राजनीती में पुरी तरह से योगदान देना शुरू नहीं किया तो वो दिन दूर नहीं जब इस देश की सत्ता गुंडे और मवालियों यह सब्सक्राट के हाथ में होगी में एक मिनिट बस इक आखरी सवाल इतने कम समय में इतनी बड़ी तरक्की का श्रे आप इस से देती किसी को भी नहीं यह कि राजनीती میरे लिए जिनलगी के सफर की तरह है जिसे मैंने अकेले ही तै किया है और आगे to above Sh lessons लार्वी खिंका है! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल